हेलो दोस्तों, मेरे channel the Indian book reader में आपका स्वागत है। आप लोगों ने ऐसे कई किस्से सुने होंगे कि कोई कितनी दुख और परेशानी झेल रहे होते हैं और अचानक उनकी ज़िंदगी बदल गई। ऐसा कुछ हुआ कि जिसने उसकी सोच बदलती और उसके बाद में वो सफल होते चले गए। हाँ, ऐसा कई सफल लोगों की आत्मकथा आप सुने होंगे। वैसे ही 5 Second Rule summary में आप एक ऐसी ही और सफल इंसान की कहानी बताने जा रही हूँ। 5 Second Rule बुक की लेखिका mel robbins है। कुछ साल पहले उनके भी जीवन में बहुत सारी परेशानियाँ थी। पैसों की तंगी, नौकरी की परेशानी और एक अच्छी पत्नी और माँ की ज़िम्मेदारी सही से न निभा पाने का तनाव। इसी वजह से वो नकारात्मक ख्यालों में डूबती जा रही थी। इससे बचने के लिए वो शराब की लत लगती जा रही थी, पर वो सच में अपने जीवन को बदलना चाहती थी। वो हमेशा कोई तरीका ढूंढना चाहती थी कि जिससे वो सब कुछ ठीक कर सके। एक दिन अचानक रॉबिन का ध्यान टीवी में आ रहे एड पर गया, जिसमें रॉकेट लॉन्च हो रहा था और काउंटिंग में पाँच से लेके एक तक गिना गया और रॉकेट को लॉन्च कर दिया गया। इसी बात से मेल को ख्याल आया कि वो दूसरे दिन सुबह अलार्म का बटन दबाने के बजाय पाँच से लेकर एक तक गिनती कर कर उठ जाएगी। ठीक दूसरे दिन जब वह अलार्म बजा तो रॉबिन ने पाँच, चार, तीन, दो, एक ऐसी उल्टी गिनती गिननी शुरू की और सीधा बेड से उठकर बाथरूम चली गई। वैसे ये तरीका अपने बाकी कामों से लगाया, यानी जो काम वो करना चाहती थी पर टाल देती थी, अब उसका ख्याल आते ही वो पाँच से एक तक गिनना शुरू कर देती है और काम शुरू कर देती है। और यहीं से शुरुआत हुई है 5 Second Rule की। इस तकनीकी से वो अपनी पैसों की परेशानी दूर कर पाई और एक अच्छी नौकरी हासिल की, हस्बैंड का बिजनेस ठीक किया, परिवार के साथ रिश्तों को भी सही तरीके से संभाल पाई, अपनी शराब पीने की लत को भी छुड़वा पाई। ये सब कुछ हुआ सिर्फ 5 Second Rule की वजह से। 5 Second Rule क्या है? हर दिन हम ऐसे क्षणों का सामना करते हैं जो कठिन, अनिश्चित और डरावने होते हैं। इसलिए आपके जीवन में साहस की आवश्यकता है और वास्तव में ये नियम आपको अपनी सबसे बड़ी आत्मा बनाने में या साहस खोजने में मदद करेगी। 5 Second Rule बहुत ही आसान तरीका है। जब भी आपके मन में विचार कोई जरूरी काम करने का, तो तुरंत पाँच, चार, तीन, दो, एक गिनिए और काम को शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगर आप रुक गए तो दूसरा विचार आपको सौ बहाने देगा और टाल मटोल करेगा। दिमाग हमेशा आराम करना चाहता है, अपनी एनर्जी बचाना चाहता है। यही वजह है कि हर कोई इस टाल मटोल का शिकार होता जा रहा है और जैसे ही मन में कोई जरूरी काम करने का विचार आता है, तब दूसरा विचार उसमें आने वाली परेशानियों की तरफ ले जाता है और हम काम को नहीं कर पाते हैं। आइए तो हम सभी जानते हैं कि 5 Second Rule कहाँ पर इस्तेमाल किए जा सकते हैं। नंबर एक है, कोई आदत बदलने में इसे लगाया जा सकता है। कोई नई आदत बनाने में या फिर कोई बुरी आदत को छोड़ने में इसे इस्तेमाल किया जा सकता है। आत्मनियंत्रण में मास्टरी हासिल कर सकते हैं, जिससे आप खुद से और दूसरों से अच्छे रिश्ते बना सकते हैं। नंबर दो है, रोजाना खुद को साहसी बनाने में इस्तेमाल किया जा सकता है। हर रोज डर, हिचकिचाहट, फिक्र हमें वो कदम लेने से रोकती है जिसकी वजह से कई अच्छे मौके हम खो देते हैं। ये रूल ये रूल आपकी उन सभी चीज़ों में पार करने में मदद करेगा। इससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और आप अपने आइडियाज, विचार दूसरों के सामने रख पाएंगे और उस पर काम कर पाएंगे। नंबर तीन है, आप नेगेटिव विचारों या अंदरूनी चिंता को रोकने के लिए इस नियम का उपयोग कर सकते हैं जो आपको निराशा की ओर ढकेलती है। आप चिंता की आदत को भी छोड़ सकते हैं और किसी भी डर को हरा सकते हैं। जब आप अपने दिमाग पर नियंत्रण रखते हैं तो आप उन चीज़ों के बारे में सोच पाएंगे जो आपको खुशी देती है। 5 Second Rule काम कैसे करता है? जब आप एक से लेकर पाँच तक उल्टी गिनती गिनते हैं और तुरंत एक्शन लेते हैं, तब आपका ध्यान काम की तरफ लग जाता है। इसलिए दिमाग उन चिंता, डर या हिचकिचाहट के बारे में नहीं सोच पाता है, जिससे आप फिर सेल्फ कॉन्फिडेंस महसूस करते हैं और आपका आत्मविश्वास बढ़ जाता है। फिर आप और ज़्यादा एक्शन लेना पसंद करते हैं। ऐसे स्टेप लेते रहने से आप में एक आदत बन जाती है। आदत ही है जो इंसान को बनाती और बिगाड़ती है। तो जब हमें ऐसे स्टेप लेना शुरू कर देते हैं तो दिमाग में अच्छी आदत का लूप बन जाता है और रोज की डर और चिंता से हम लड़ने में हिचकिचाते नहीं हैं। इस रूल की शुरुआत कैसे करें? 5 Second Rule सुनने में तो सरल लगता होगा, पर आजमाने में उतना आसान नहीं है। ऑथर कहती हैं कि इस रूल को शुरुआत में सुबह उठने में लगाएं। आप जितने बजे सोकर उठते हैं उससे आधे घंटे पहले का अलार्म लगाएं और सुबह जैसे ही अलार्म बजे पाँच, चार, तीन, दो, एक गिनिए और उठ जाइए। ज़्यादातर लोगों के लिए सुबह उठना बहुत मुश्किल टास्क लगता है। अगर आपने सुबह को जीत लिया तो पूरा दिन आपका हो जाएगा। आर्थर ने भी अपनी शुरुआत सुबह उठने से लेकर की थी। इसके बाद ये रूल वो फिर बाकी गोल में लगाती गईं और कामयाब होती गईं। वैसे ही हम रोजाना कई सारे डर तथा हिचकिचाहट का सामना करते हैं और 5 Second Rule ये हैबिट्स को तोड़ने में मदद करते हैं और एक्शन ले सकते हैं। जैसे मीटिंग में अपनी आइडिया को बताने हिचकिचाहट या किसी काम को शुरू करने से डरना कि कहीं फैल ना हो जाए, तो इस नियम का इस्तेमाल कीजिए और इस डर से बाहर निकलिए। ऐसे ही एक्शन लेते लेते आपके अंदर आत्मविश्वास और साहस बढ़ता जाएगा। इसके लिए हमें क्या करना है? नंबर एक है, टाल बटोल से बचें। सही समय के इंतजार के गेम से बाहर आए। हम सब कभी न कभी सही समय आने का इंतज़ार का गेम तो खेलते ही रहते हैं। कोई आइडिया पे काम करना हो या कोई बिजनेस शुरू करना हो या फिर किसी को अपने दिल की बात कहनी हो, इन चीज़ों के लिए हम बस इंतज़ार करते रहते हैं कि कब सही समय आएगा। पर सच तो ये है कि सही समय जैसी कोई चीज़ ही नहीं होती है, क्योंकि हमें नहीं पता है कि कल क्या होगा, हमारी ज़िंदगी कितने दिनों की है। इसलिए जो भी काम या आइडिया को इस्तेमाल करना है उसके लिए एक्शन लें, तभी आप इस टाल मटोल की परेशानी से बाहर आ सकते हैं। कोई बात आपके रिश्तेदारों को बेहतर बताने के लिए कहनी ज़रूरी है, पर आप डर रहे हैं बोलने में, तो इस रूल का इस्तेमाल कीजिए और बोल दीजिए। नंबर दो है, अपने स्वास्थ्य को बेहतर करने में फाइव रूल का काफ़ी योगदान है। सिर्फ सोचने से ही सेहतमंद बनना चाहती हूँ या चाहता हूँ, आप सेहतमंद नहीं बन पाएंगे। इसके लिए एक्शन तो लेना ज़रूरी है। जैसे ही अच्छी आदत और एक्सरसाइज पर है, पता तो है पर मन नहीं करता। जब आप कुछ गलत खाने जाएंगे तो इस रूल का इस्तेमाल कीजिए, जैसे ही अच्छी डाइट लेकर या एक्सरसाइज करके। पता तो है पर मन नहीं करता। जब आप कुछ गलत खाने जाएं तो इस रूल का इस्तेमाल करें और तुरंत सही खाना उठा लें। सुबह उठकर एक्सरसाइज करने का मन नहीं कर रहा है तो पाँच चार तीन दो एक गिने और तुरंत एक्सरसाइज करने के लिए रेडी हो जाएं। वजह आप जानते हैं, अगर आप सोचने लग गए तो आप शुरुआत ही नहीं कर पाएंगे। इसलिए पाँच से लेकर एक तक गिनिए और छोटे-छोटे हैबिट्स चैलेंज लेते जाइए। फिर कुछ दिनों में अच्छे परिणाम आपको चकित कर देंगे। 5 Second Rule से कैसे अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ाएं। प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए पहले तो ये है समझने की ज़रूरत है कि खुद को डिस्ट्रैक्शन से कैसे दूर करना होगा और आपको अपने ज़रूरी कामों पर ध्यान कैसे दे सकते हैं। अभी के लिए टेक्नोलॉजी के भरे इस समय में कई चीज़ें हैं जो आपको डिस्कनेक्ट करती हैं और हर दिन इन चीज़ों से जूझना पड़ता है। इस बात पे ऑथर कहती हैं कि आप सुबह का समय आपके ज़रूरी कामों के लिए रखें। जो आप काम, जो काम आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है उन सब की सूची बना लें और सुबह से दो या तीन घंटे पहले उन कामों को निपटा लें। सुबह हम जब फ्रेश महसूस करते हैं, इसलिए कठिन काम भी आसानी से शुरू कर सकते हैं। साथ ही साथ ऑथर कुछ टिप्स भी देती हैं खुद को प्रेरित करने के लिए। नंबर एक है, अपने मन में खुद के लिए कोई नकारात्मक धारणा न लाने दें। नंबर दो है, जो भी आप बनना चाहते हैं उसे विजुअलाइज करें। नंबर तीन है, जिस पल आपको अपनी ज़रूरी काम को टालने का मन करे तो पाँच चार तीन दो एक गिने और काम में शुरू हो जाएं। अगर आपको अपनी बुरी आदत छोड़नी है और नई आदतों को अपने जीवन में अपनाना है और नई आदतों को अपनाने में थोड़ा समय तो लगता ही है, लेकिन अगर आप the five second rule अगर अपने जीवन में लागू करेंगे तो आप जीवन के हर क्षेत्र में सफलता पाएंगे। अगर आपको मेरी ये audio book summary पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।